चलिए आज शुरू करते हैं हाफ ईयरली का, यानी फर्स्ट टर्म का आपका लास्ट टॉपिक है मेरे ख्याल से LIGHT। नाइन चैप्टर्स शायद आ रहे हैं और ये LIGHT अंतिम है सेवेंथ क्लास में। तो चलिए LIGHT क्या है? LIGHT एक एनर्जी का फॉर्म है। अगर क्वेश्चन है साउंड और LIGHT में विनर विनर कौन है, तो याद रखिएगा LIGHT की स्पीड साउंड से बहुत ज़्यादा है, इसलिए आप लाइटनिंग पहले देखते हैं, थंडर बाद में सुनते हैं। अब रिफ्लेक्शन वर्ड का मतलब क्या होता है? बाउंसिंग बैक, ठीक है। एक वर्ड याद रखना, की वर्ड है बाउंसिंग बैक। अगर रिफ्लेक्शन ऑफ LIGHT पूछे तो bouncing back of light, reflection of sound पूछे तो बाउंसिंग बैक ऑफ साउंड। अब सरफेस अगर स्मूथ है तो बहुत अच्छे से आपका रेगुलर रिफ्लेक्शन, और सरफेस जो है मतलब डिफ्यूज्ड है, मतलब टेढ़ा मेढ़ा है, तो इरेगुलर रिफ्लेक्शन, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है रेगुलर रिफ्लेक्शन और इरेगुलर या डिफ्यूज रिफ्लेक्शन सरफेस पे। सरफेस जितना चिकना होगा, स्मूथ होगा, उतना अच्छा रिफ्लेक्शन आपको रेगुलर रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा। <clears throat> अब यहाँ पे इमेज के बारे में बताया जा रहा है, आई थिंक, uh, प्लेन मिरर के इमेज, ठीक है, कोई बात नहीं, हम इस पे बाद में बात करेंगे। पहले लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन। चलिए, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, इसके लिए हम एक पिक्चर निकाल लें, पिक्चर से ही चीज़ें ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन में आप देखो ये जो पार्ट है ये आपको मिरर को डिनोट कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे जो आपके सोर्स से LIGHT आई, जैसे मान लो यहाँ पे टॉर्च था, टॉर्च से LIGHT आई, तो जो LIGHT मिरर तक गई, यानी अभी मिरर से टकराई है, मिरर तक गई है, उस LIGHT को हम लोग कहते हैं इंसिडेंस रे, इंसिडेंस, ठीक है। और मिरर से टकराने के बाद जो LIGHT वापस गई है, इस LIGHT को कहते हैं रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है। इसके बीचों बीच हम एक इमेजनरी लाइन ड्रॉ करते हैं, ये एक्चुअली में नहीं एग्जिस्ट करती, इसलिए इसको डॉटेड लाइन से शो कर रहे हैं, ठीक है। उस लाइन को कहते हैं हम लोग नॉर्मल। तो एक लॉ आता है कि angle I is equal to R, angle I is equal to angle R. अब इतना भी लिखोगे तो काम चल जाएगा, लेकिन स्टेटमेंट इज मस्ट, ठीक है। स्टेटमेंट भी आपको समझना चाहिए, अच्छे से लिखना है, ठीक है। Angle I is equal to angle R. अब एंगल आई और आर क्या है, इस पे भी बात करते हैं। एंगल आई का मतलब है angle of incidence, angle I का मतलब है एंगल ऑफ इंसिडेंस, जो यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ और यहाँ के बीच बना हुआ एंगल। और सेम एंगल आर का मतलब है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, जो देखो कि आप यहाँ और यहाँ के बीच बना हुआ एंगल है, ठीक है। <clears throat> तो ये पहला लॉ है लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन का। दूसरा है <clears throat> आप, चलिए अभी तो शायद इसमें टर्म से समझाया जा रहा था, ठीक है। लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन आ गए हमें भी, यहीं पे बात कर, ठीक है। अब दूसरा है second law, the angle of incidence, the angle of reflection, और ये तो दूसरा ही है, the incidence ray, the normal and the point of incidence, the reflected all line in the same. इसको थोड़ा समझना जरूरी है। अब देखो अगर कोई एक मिरर है, ठीक है, अब मिरर में देखो इंसिडेंस रे यहाँ पे गिरा, ठीक है, अब रिफ्लेक्शन यहाँ से हुआ, ठीक है, और नॉर्मल एक पल के लिए हमारा ये है, ठीक है। अब देखो तो ये तीनों चीज़ एक ही पॉइंट, एक ही प्लेन पे लाई करते हैं। इंसिडेंस मिला कहाँ था, यहाँ, रिफ्लेक्शन यहाँ, नॉर्मल, ये तीनों एक ही प्लेन पे लाई करते हैं। ये दूसरा है, आपको कह रहा है कि incidence ray normal at the point of incidence and reflect all lie in the same plane. अब कुछ टर्मिनोलॉजी है, उसको देखते हुए आगे बढ़ जाते हैं जल्दी से। <clears throat> जैसे ये प्लेन मिरर से बना हुआ इमेज दिखा रहा है कि प्लेन मिरर से इमेज बने हुए वर्चुअल होते हैं। याद रखना जो इमेज सीधा है, यानी आपका सर ऊपर और पाँव नीचे, जैसा आप दिख रहे हो वैसा है, वैसे इमेज को वर्चुअल कहते हैं। रियल मतलब रियल मतलब आप याद रखना कि उसका सर नीचे पाँव ऊपर, ठीक है, इस तरह का, ठीक है। <clears throat> इसको एक थोड़ा सा हमेशा कंफ्यूजन रहता है, रियल वर्ड सुन के रियल इमेज जैसा फील होता है, तो नहीं, यहाँ पे उल्टा है। लेटरल इन्वर्सन तुम्हें पता ही है कि आपका लेफ्ट हैंड साइड जो है मिरर में यानी इमेज में आपका राइट हो जाता है और जो राइट पार्ट है वो आपका लेफ्ट हो जाता है। ये सारी चीज़ें क्लियर है पहले से। पॉइंट ऑफ इंसिडेंस क्या है आपको पता है, ऐसा पॉइंट जहाँ पे इंसिडेंस रे गिरे उसे पॉइंट ऑफ इंसिडेंस कहते हैं। इंसिडेंस रे क्या है ये भी मैंने बता दिया है, सारे एंगल वेंगल क्लियर हो चुके हैं, ठीक है। अब ये आपको एक एक्टिविटी है जिसमें ये प्रूव किया जा रहा है कि जिस एंगल से उन्होंने LIGHT मिरर पे गिराया उसी एंगल से रिफ्लेक्शन हुई, एक पाइप के थ्रू ये समझाया जा रहा है, ठीक है। चलिए इमेज फॉर्मेशन, अब टोटल मैंने बताया था सात इमेज फॉर्मेशन आते हैं। एक प्लेन मिरर का इमेज फॉर्मेशन कैसा होता है, जैसे कि एक मिरर को यहाँ बेस माना गया, ये एक ऑब्जेक्ट है। हमेशा इमेज फॉर्मेशन में कम से कम दो रे चाहिए, कोई भी दो रे आप लो, ठीक है, और उसको सेम एंगल से अब रिफ्लेक्ट करो, यहाँ भी लो सेम एंगल से रिफ्लेक्ट, और जब उसको वापस आगे बढ़ाओगे तो तुम देखोगे कि वो उतने ही दूर पे आपको मिलेगा जितने दूर में ये यहाँ है। तो ये एक इमेज फॉर्मेशन आपको याद रहना चाहिए, क्लास में बता दी गई है, आप इसको <clears throat> देख लीजिएगा। इमेज फॉर्मेशन इसमें थोड़ा एंगल वगैरह मस्ट हो जाता है, लेकिन अभी CLASS 7 में हो तो इतना क्लोज नहीं आएगा कि एंगल वगैरह के थ्रू ये सब पूरा, लेकिन एक रे डायग्राम आता है, लेकिन वो देखते हैं ज़्यादातर स्फेरिकल मिरर का आता है। चलिए अब आता है वर्चुअल एंड रियल इमेज, ठीक है। अब वर्चुअल इमेज क्या होता है, image appears to be form, वो एक्चुअली में आपको कहीं और नहीं मिल सकते, ठीक है, स्क्रीन पे नहीं मिल सकते, वो तुम्हें लगेगा कि अंदर बन रहे हैं। जैसे कि तुम अपने ही प्लेन मिरर की बात करो, बाकी सब मिरर में तुम इमेजिन नहीं कर सकते ज़्यादा प्लेन मिरर। देखो प्लेन मिरर के जाम जब सामने तुम खड़े होते हो, ठीक है, ऐसा इमेजिन करो कि एक शॉपिंग मॉल में चारों तरफ मिरर ही है, तो तुम्हें ऐसा फील होगा कि तुम जितने दूर मिरर से हो उतने ही दूर मिरर के अंदर तुम्हारा इमेज बन रहा है। लेकिन अगर तुम जाओ तो क्या मिरर ऐसा होता है? क्या वो थ्री डी है? क्या वो थ्री डी है कि मिरर के पीछे भी उतना जगह है इमेज बनने का? ऐसा तो नहीं है। लेकिन वो अपीयर्स मीन्स आपको ऐसा लगता है कि मिरर के अंदर इतना जगह है और वहाँ पे कोई इमेज बन रही है। तो ऐसा इमेज जो अपीयर्स मीन्स कहने का मतलब वो आपको सीम होता है, एक्चुअली में ऐसा है नहीं, लेकिन आपको दिखता है कि वहाँ इमेज बन रही है, तो उसे कहते हैं वर्चुअल इमेज। जबकि रियल इमेज जो है ना मिरर में तो बनती ही नहीं है, आप चाहोगे तो उसको किसी और जगह पे मिल, आप उसको ऑब्टेन कर सकते हो। ये उल्टी होती है, उल्टा मतलब उसका वो अपसाइड डाउन होता है, ठीक है, ये सारा चीज़। तो वर्चुअल के लिए कीवर्ड याद रखना कि ये अपीयर होती है कि वो अंदर बन रही है, और ये जनरली इरेक्ट होती है। इरेक्ट मतलब होता है सीधा। रियल इमेज जो होती है एक्चुअल मिलती है, ये अपीयर नहीं एक्चुअली में मिलकर बनती है, और ये जो होती है इन्वर्टेड होती है, उल्टी होती है, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब मल्टीपल इमेज, इसके लिए कैलिडोस्कोप आपको बताया था मैंने, ये तो पैटर्न वगैरह ड्रॉ करने का भी तरीका है, मैंने बताया था ब्लैंकेट वगैरह या वो बेडशीट वगैरह में बहुत लोग करते हैं। बहुत जगह आपका ना मैजिक मिरर होता है, एक रूम जाइएगा चारों तरफ आपको इमेज इमेज ही लगेगा, कंफ्यूज हो जाओगे। एक मूवी भी थी, पता नहीं मुझे, शायद हेरा फेरी थी, उसमें <laughs> कुछ लोग अंदर एक मिरर वाले रूम में चले जाते थे और वहाँ कुछ मतलब टकरा जाते थे बार बार मिरर से। अब कुछ क्वेश्चन जैसे आपको यहाँ पे हैं, हाँ, जैसे कि एक प्लेन मिरर है और इसके यहाँ पे आप खड़े हैं, मान लीजिए यहाँ से डिस्टेंस फोर मीटर है, तो क्वेश्चन है कि अगर आप दो मीटर पीछे जाएँगे तो आपका इमेज कितना सीम होगा पीछे, मतलब आपके इमेज और आपके बनी हुई, आपका जो ऑब्जेक्ट है और इमेज है उनके बीच का डिस्टेंस। तो याद रखना आप दो बढ़ोगे तो ये भी तो दो बंदर बढ़ेगा, ठीक है, और ये अगर सिक्स है तो इधर भी सिक्स, तो टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा ट्वेल्व। तो ये टू यू वाला जो कंसेप्ट है ना, ये बता रहा है कि अगर आप एक मीटर बढ़ते हो तो एक्चुअली में डिस्टेंस दो गुनी हो जाती है, क्योंकि उधर भी एक मीटर कोई बढ़ रहा है, ठीक है। और <clears throat> ये एक और कंसेप्ट याद रखना कि अगर दो प्लेन मिरर आमने सामने हैं और एकदम बीच में तुम खड़े हो तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ इमेज बनेंगे। इनफाइनाइट मतलब आपको गिन नहीं सकते इतने नंबर ऑफ इमेज बनेंगे, पीछे बनते जाएँगे, इसका इमेज इसके पीछे, ऐसा तुम सैलून वगैरह में देखोगे तो बन, बनता रहता है। अब आता है स्फेरिकल मिरर। स्फेरिकल में कन्वेक्स और कनकेव फेमस है, आपको पता ही है। एक जनरल याद रखना, कन्वेक्स यानी जब रिफ्लेक्शन बाहर की तरफ से हो, कनकेव जब रिफ्लेक्शन अंदर की तरफ हो, ठीक है। तो यहाँ आपको पिक्चर है, आप समझ जाइए।
अब इसमें कुछ काम की बातें हैं। जब भी आप रे डायग्राम बनाइएगा तो रे डायग्राम में आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा कुछ काम की। जैसे पहला है, आप फर्स्ट ऑफ ऑल एक मिरर बनाएंगे, ठीक है। तो मिरर जो बनाएंगे तो आप जनरली एक कनकेव को ही मैं बना रहा हूँ, तो एक लाइन ड्रॉ करेंगे, इस लाइन को कहते हैं प्रिंसिपल, प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। अब इसमें आप जितन यहाँ पे मिरर पे वो लाइन जहाँ मिलेगा उस पॉइंट को कहते हैं हम लोग पोल, ठीक है। अब मिरर से जितना डिस्टेंस पे आप यहाँ पे एफ देंगे उतने ही डिस्टेंस पे एक और पॉइंट देंगे जिसका नाम है सी। ये जो पॉइंट है इसे कहते हैं फोकस और इस पॉइंट को कहते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। याद रखिएगा सेंटर ऑफ कर्वेचर वो मिरर का सेंटर होता है जिससे वो मिरर बना है, वो एक गोले का सेंटर है जिससे वो मिरर बना है, ठीक है। और हाफ होता है, एक फोकस जो होता है यहाँ से आपका इस आर का यानी इस रेडियस का हाफ होता है। कंसेप्ट के लिए बस समझना कि एक बड़ा सा गेंद है आपके पास, एक बड़ा सा बॉल है फुटबॉल, और वो सोचो एक मिरर का बना हुआ, आपने उसको कट कर लिया, ठीक है, आपने उसको कट कर लिया, ठीक है, आपने क्या किया, कट कर लिया, तो आपका क्या बन गया, एक स्फेरिकल मिरर बन गया। देखिए हम इसको बना रहे हैं, ठीक है, आपने उसको कट कर लिया तो एक स्फेरिकल मिरर बन गया, ठीक है। तो वो जो उस गोल का जो सेंटर है वो इसे ही सेंटर ऑफ कर्वेचर कहते हैं। रेडियस आप समझ ही गए हैं, पोल समझ ही गए हैं, प्रिंसिपल एक्सिस समझा दिए। Normal, normal to spherical mirror at point at the surface simply line joining that the point to the centre of the curvature of the mirror, वही नॉर्मल भी है हमारा। फोकस आपको बता ही दिए, वो एक ऐसा पॉइंट है, इसको आप रीड कर जाइए। फोकल लेंथ जो है आपके पोल से फोकस के बीच की जो डिस्टेंस है उसे फोकल लेंथ कहते हैं, ठीक है। अब आते हैं, ये फोकस जो होता है रेडियस का हाफ होता है, ये अभी जस्ट मैंने बताया था, focus is equal to R by two. Exact अगर सी यहाँ था तो फोकस यहाँ था, यानी अगर यहाँ तो इसका मतलब फोकस आधे दूरी पे है, ठीक है। <clears throat> आ, यहाँ पे एक कन्वे कनकेव मिरर से एक LIGHT को जैसे आया है और उसको जमा करके कोई चीज़ जलाने की ये कर सकते हो तुम लोग, लेंस पे ज़्यादा अच्छे से ये चीज़ें हो जाती हैं। अब तीन जो यहाँ पे लॉज हैं आपके स्फेरिकल मिरर में ड्रॉ करने के लिए, वो तुम्हें याद होना चाहिए। तीन इंपॉर्टेंट हैं जिससे सारा रे डायग्राम बेस्ड है, ठीक है। अब वो तीन इंपॉर्टेंट क्या हैं उसको जल्दी से देख लें। पहला लॉ करता है कि आप कोई भी स्फेरिकल मिरर लो, अगर आप कोई रे पैरेलल जाइएगा प्रिंसिपल एक्सिस से तो वो लाइन आपकी गुजरेगी फोकस से, पहला है, ठीक है। आप याद रखना कि अगर कोई LIGHT रे पैरेलल चलती है प्रिंसिपल एक्सिस से तो वो गुजरती कहाँ है, फोकस से। और दूसरा जस्ट इसका रिवर्स कि अगर कोई LIGHT रेज फोकस से गुजर के मिरर में टकराती है तो वो रिफ्लेक्ट होके पैरेलल जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस से। दो तो ऐसे ही क्लियर हो गए। अब तीसरा एक छोटा सा है उसको भी देख लेते हैं। तीसरा है कि सेंटर, अगर कोई अगर सेम, अगर कोई आपका LIGHT रे जो है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से होकर गुजरती है, ठीक है, सेंटर ऑफ कर्वेचर से होकर गुजरती है और मिरर में टकराती है, तो वो रिफ्लेक्ट होने के बाद, वो रिफ्लेक्ट होने के बाद अपने ही रास्ते जिधर से गई उधर से ही वापस आ जाती है, सेंटर ऑफ कर्वेचर से ही वापस आ जाती है। ये तीन लॉ हैं आपको याद रखने हैं, ठीक है। अब इसी पे बेस्ड हमारा कंसेप्ट होगा बहुत सारा, ठीक है। <clears throat> अब जैसे पहला कंसेप्ट है, पहला कंसेप्ट मैं इसी से बताऊंगा जल्दी जल्दी में, ठीक है। पहला कंसेप्ट है, अब देख ध्यान देना, दो चीज़ों को आपको पोजीशन याद रखना है। सबसे पहले मैंने क्या किया, सबसे पहले मैंने किसी ऑब्जेक्ट को जिसका इमेज मुझे बनवाना है उसको सबसे दूर रखा। यहाँ फोकस था, यहाँ सी था, इसको सी से भी आगे रखा, सी से बियॉन्ड सी, मतलब सी, सी से भी आगे। तो हम देखें दो रेज गुजारे, एक पैरेलल तो गुजरा फोकस से और एक सी से गुजारे तो वापस सी पे आया। तो देखिए ये बना कहाँ, ये बना फोकस और सी के बीच इसके इमेज बने। आप ध्यान से देखो यहाँ पे बन रहा है, साइज में भी छोटा है। अब तुम एक बात का ध्यान रखना, जैसे जैसे तुम इमेज ऑब्जेक्ट को क्लोज करोगे इमेज दूर जाता शुरू होगा। अगला कंडीशन देखो, अब अगला कंडीशन क्या है, अगले कंडीशन में मैंने सी पे बनाया, ठीक है। अब इस बार मैंने कहाँ पे बनाया, यहाँ पे बनाया है सी पर। देखो सी पर ऑब्जेक्ट है, सेम एक LIGHT रे गई यहाँ से गुजरी, इस बार मैंने फोकस से गुजारा, ठीक है, क्योंकि सी पे खुद ही है तो कैसे LIGHT रे गुजारेंगे, तो यहाँ से गुजरी, तो दोनों वहाँ पे जाकर मिली जहाँ पर सी था, ठीक है। यानी सेम साइज का इमेज भी होगा और वहीं पे बनेगा जहाँ। देखो पहले केस में देखो सी और एफ के बीच में था ना, इमेज धीरे धीरे इधर जा रहा है, ऑब्जेक्ट धीरे धीरे इधर जा रहा है। अगला कंडीशन देखते हैं, अगला कंडीशन अब मैंने सी और एफ के बीच में रखा, देखा ध्यान से, इस बार यहाँ पहला यहाँ था, दूसरा यहाँ था, तीसरा मैंने ऑब्जेक्ट को यहाँ रखा। सेम एक लेट यहाँ गया, फोकस से गुजरा, सेम फोकस से मैंने पास किया और यहाँ गुजरा। तो देखो जो इमेज यहाँ बन रहा था पिछले कंडीशन में और आगे जाके बना यहाँ पे, यानी बियॉन्ड सी उसका इमेज फॉर्मेशन हुआ है। सेम कंडीशन, अब तो इतना इतना आगे चला गया कि मैं इसको फोकस पे लेके गया हूँ, एक गया वापस आया, दूसरा सी से गया, सी से ही वापस आया। अब इमेज तुम्हें दिख भी नहीं रहा है कि कहाँ बन रहा है, यानी जब तुम्हें यही ना लगे कि इमेज कहाँ बन रहा है तो ये इमेज इनफानाइट पे बन रहा है, मतलब बहुत दूर अनंत पे, ठीक है। और इससे अगला कंडीशन जब फोकस और पोल के बीच में आता है तो एक लौता ऐसा कंडीशन होता है कनकेव मिरर में, जब इमेज जो है फोकस और पोल के बीच में ऑब्जेक्ट रहने की वजह से इमेज इतना दूर बनता है कि हम इसे इमेजिन करते हैं कि ये पीछे बन रहा है मिरर के, जैसे आपके प्लेन मिरर में जैसा दिखेगा वैसा आपको दिखेगा। तो इस इकलौते कंडीशन में इसमें सीधा इमेज बनता है जब फोकस और पोल के बीच चीज़ें होती हैं, ठीक है। और कन्वेक्स मिरर का हमेशा एक ही केस है, किसी भी कंडीशन में आप रखोगे हमेशा इसका आपका वर्चुअल इमेज बनेगा, कहीं पर भी रखो, ठीक है, और टकरा कर आपका स्मॉल साइज का फोकस और पोल के बीच बनता है, ठीक है। तो ये इसमें आपको रे डायग्राम इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखनी चाहिए, ठीक है। रे डायग्राम, उम, तो एक पक्का आता है और समझने के लिए आप इसको याद रख सकते हो, काम की चीज़ें। सी पर रहेगा तो इमेज <laughs> आपका कहाँ है, अ, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस बियॉन्ड सी, तो रियल इन्वर्टेड बनते हैं, ठीक है। और, अ, कनकेव में, कन्वेक्स में तो हर केस में यही है, रियल इन्वर्टेड बनते हैं और बनते कहाँ हैं, एफ एंड सी के बीच। ये सारी चीज़ें आपको है। सी पर रहेगा तो सी पर बनेगा, बिटवीन सी और एफ रहेगा तो बियॉन्ड सी बनेगा। ये सारी चीज़ें आपको याद रहनी चाहिए। अब आते हैं अगले टॉपिक में, ये आपको एक एक्टिविटी है, Practical यूजेस। हाँ, ये आपको बहुत है। तो मैंने बताया था कि जो भी डॉक्टर हैं, डॉक्टर जैसे ई एन टी डॉक्टर, आपको डेंटिस्ट मिले, डेंटिस्ट डॉक्टर मिलेंगे, ऑप्थेलोस्कोप मिलेंगे, सब में आप किनको चिपकाएंगे, आप इनमें सब में आप कनकेव मिरर चिपकाएंगे, ठीक है, कनकेव जो भी डॉक्टर वाले आपके आएंगे, ठीक है। और नॉर्मल सेविंग वगैरह का मिरर, घर में यूज होने वाला कॉम्बिंग ड्रेसिंग मिरर में आप प्लेन मिरर चिपकाएंगे। आपको पेरिस्कोप आएगी, ठीक है, पेरिस्कोप में भी आप प्लेन मिरर चिपकाएंगे, ठीक है। आपको, अ, कैलिडोस्कोप मिलेगा, उसमें भी प्लेन मिरर चिपकाएंगे, ठीक है। टेलीस्कोप में आपको बोला जाता है, ध्यान से देखिएगा, एक टेलीस्कोप ही हल्का सा कंफ्यूजिंग होता है, ज़्यादा तो नहीं है, टेलीस्कोप थोड़ा सा इसमें डायरेक्ट लिखा है कर्व मिरर, क्योंकि इसमें कॉम्बिनेशन ऑफ मिरर की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए इसमें लिखा गया है कर्व मिरर, ठीक है। अब गाड़ी के कंडीशन में दो बातें याद आती है, एक गाड़ी के हेडलाइट में, तो हेडलाइट में कनकेव मिरर, और जो रियर व्यू मिरर, जो साइड व्यू मिरर, साइड का मिरर, उसमें कन्वेक्स। ये चीज़ें कुछ, अ, काम की चीज़ें हैं, इसमें आप याद रखना, ठीक है। तो बाकी तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कुछ है, कन्वेक्स सारा चीज़ बता चुके हैं आपको, प्रिंसिपल एक्सिस, स्फेरिकल, बाकी क्वेश्चन आंसर आपको लिखवा दिया है, काम की चीज़ें कर दी हैं, और अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए और मिलते हैं आपको अगले वीडियो में। Thank you.